जय माता दी दोस्तों, आज आप सुनने जा रहे हैं कर्मा धर्मा की पौराणिक व्रत कथा को। भादो महीने की पूर्णिमा को कर्मा धर्मा का त्योहार मनाया जाता है। कर्मा धर्मा व्रत भाई बहन के प्रेम का पर्व माना जाता है। यह पर्व बहनें अपने भाइयों के सुख, समृद्धि और दीर्घायु की कामना करने के लिए करती हैं। झारखंड और बिहार समेत बंगाल, असम, उड़ीसा और छत्तीसगढ़ में भी यह पर्व बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है। झारखंड की परंपरा के अनुसार जब धान की रोपाई हो जाती है तब यह पर्व मनाया जाता है। दोस्तों, वर्ष 2023 में कर्मा धर्मा का पर्व 25 सितंबर दिन सोमवार को मनाया जाएगा। भाद्रपद महीने के शुक्ल पक्ष की एकादशी को मनाया जाने वाला यह पर्व भाई बहन के प्रेम और सद्भावना का प्रतीक है। इस दिन बहनें अपने भाइयों के सुख समृद्धि की कामना करती है। अब आप सुने कर्मा धर्मा की व्रत कथा को। एक गांव में कर्मा धर्मा नामक दो भाई रहा करते थे। वे दोनों बहुत गरीब थे। उनकी एक बहन थी जिसे वे बहुत प्यार करते थे। उनकी बहन भी उनसे बहुत ज्यादा प्यार और स्नेह करती थी। अपने भाइयों की रक्षा, सुख और समृद्धि के लिए वो करम देवता की पूजा किया करती थी। हर साल भादो महीने की पूर्णिमा पर वे लोग करम देवता की पूजा करते थे। इसके लिए वे करम पौधे को लगाया करते थे और उसके चारों ओर नाचते गाते उसकी पूजा किया करते थे। एक बार कुछ दुश्मनों ने कर्मा धर्मा पर हमला कर दिया। कर्मा धर्मा की बहन ने इस हमले से बचने के लिए करम देवता की आराधना करनी शुरू कर दी। इसके बाद कर्मा धर्मा और उसके दुश्मनों में काफी लड़ाई हुई। इस हमले में अपनी बहन को बचाने के लिए कर्मा धर्मा ने अपनी जान की बाजी लगा दी और दुश्मनों से अपने आप को और अपनी बहन को बचा लिया। उसके बाद से उसकी बहन करम देवता की और श्रद्धा और भक्ति के साथ पूजा आराधना करने लगी। करम देवता की कृपा से उनका जीवन खुशहाल हो गया और वे हर्षोल्लास के साथ अपना जीवन व्यतीत करने लगे। कुछ समय के बाद बड़ा भाई कर्मा काम के सिलसिले में परदेश चला गया। वहां पर जाकर उसने बहुत मेहनत की और अपनी मेहनत से वह काफी धनी भी हो गया। लेकिन इन कुछ वर्षों में वह अपने सारे रीति रिवाज भूल चुका था। जब वह धनी होकर वापस अपने गांव लौटा तो उसने देखा कि उसका छोटा भाई धर्मू और उसकी बहन करम वृक्ष के नीचे करम देवता की आराधना में लीन थे। उन्हें अपने बड़े भाई कर्मा के आने का कुछ भी पता ना चला, इसीलिए उन्होंने उसका कोई स्वागत नहीं किया और ना ही उसकी तरफ कुछ ध्यान दिया। वर्षों बाद लौटे कर्मा को उनके इस व्यवहार से बहुत ज्यादा क्रोध आया। उसने यह भी नहीं देखा कि वे लोग करम देवता की आराधना कर रहे हैं। क्रोधित होकर उसने करम वृक्ष को ही उखाड़ लिया और नदी में ले जाकर फेंक दिया। इस घटना के कुछ ही दिनों के बाद कर्मा अपना सारा धन जुए में हार गया। कर्मा धर्मा का जीवन कठिनाइयों से गुजरने लगा और धीरे धीरे उनकी भुखमरी की स्थिति हो गई।
तब उनकी बहन ने उन्हें बताया कि करम देवता के अपमान के कारण उनकी यह दशा हुई है। अपने बड़े भाई कर्मा को उसने कहा कि तुमने करम वृक्ष को उखाड़कर नदी में फेंक दिया, जिसकी वजह से हमारी यह दुर्दशा हो गई है। इसलिए कृपया करके तुम वह करम वृक्ष वापस से ढूंढ कर लाओ और हम उसे फिर से विधि विधान के साथ रखेंगे और उसकी पूजा आराधना करेंगे, तब शायद हमारे कष्ट दूर हो जाएं। अपनी बहन के बताने के बाद दोनों भाई जंगल, पहाड़ और देश विदेश में घूमकर करम वृक्ष की तलाश करने लगे। एक दिन उन्हें वह करम वृक्ष नदी में तैरता हुआ मिला। करम वृक्ष को देखकर उनकी खुशी का ठिकाना ना रहा। उन्होंने जल्दी से उस वृक्ष को उठाया और अपने घर में ले आए। अपने घर में लाकर उन्होंने करम के वृक्ष को एक जगह पर स्थापित किया और बड़े ही विधि विधान के साथ उसकी पूजा आराधना करनी शुरू कर दी। देखते ही देखते भादो मास की पूर्णिमा तिथि आई। उस दिन उन्होंने बड़े ही विधि विधान के साथ करम देवता की पूजा अर्चना की और करम वृक्ष के पास बैठकर बड़े ही विधि विधान के साथ सारी पूजा विधि पूरी की। व्रत के प्रभाव और करम देवता के आशीर्वाद से उनका जीवन दोबारा से सुखमय हो गया। करमा पूजा की एक और कथा के अनुसार कर्मा धर्मा दो भाई थे। माना जाता है कि वे दोनों खूब मेहनती और दयावान थे। कुछ दिनों के बाद बड़े भाई कर्मा का विवाह हो गया। उसकी पत्नी का नाम अधर्मी था। जैसा उसका नाम वैसे ही उसके विचार और कर्म थे। वह दूसरों को परेशान करके खुद मजा करने वाली औरत थी। यहाँ तक कि वह धरती माँ के ऊपर भी जुल्म करने से नहीं चूकती थी। वह धरती माँ के ऊपर चावल का गर्म पानी, जिसे माड़ बोलते हैं, गिरा दिया करती थी। उसके इस व्यवहार को देखकर कर्मा को बहुत दुख हुआ करता था। एक दिन जब उसकी पत्नी ने फिर से चावल का गर्म पानी धरती माँ के ऊपर गिरा दिया तो उससे कर्मा को बहुत दुख हुआ। वह धरती माँ की पीड़ा से बहुत नाराज हो गया और नाराज होकर घर छोड़कर चला गया। उसके जाते ही सभी के भाग्य फूट गए, दुख के दिन आ गए और वहां के लोग दुखी रहने लगे। तब वहां एक महात्मा आए और उन्होंने बताया कि तुम्हारे बड़े भाई कर्मा के दुखी होकर घर छोड़कर जाने की वजह से धरती माँ नाराज हो गई है और देवता तुमसे क्रोधित हैं, इसीलिए तुम जाओ और अपने बड़े भाई को खोज कर ले आओ। लोगों की पीड़ा देखकर और ऋषि की बातें सुनकर छोटा भाई बड़े भाई को खोजने निकल पड़ा। कुछ दूर चलने पर धर्मा को प्यास लग गई। आसपास कुछ भी नहीं था। तभी दूर में उसे एक नदी दिखाई दी। पास जाने पर उसने देखा कि इस नदी में तो पानी ही नहीं है। तब नदी ने धर्मा से कहा कि जब से कर्म भाई यहाँ से गए हैं तब से हमारे भी कर्म फूट गए हैं, हमारे यहाँ का पानी सूख गया है। वह प्यासा ही आगे बढ़ा। थोड़ी दूर आगे बढ़ने पर उसने देखा कि एक बूढ़ा व्यक्ति एक बड़ा सा बोझ उठाए हुए चल रहा है। जब उसने उस बूढ़े व्यक्ति से इसका कारण पूछा तब उसने बताया कि जब से कर्मा यहाँ से गया है उसके सर से बोझ नहीं उतर रहा और जब तक तीन चार लोग इसे उतार नहीं देते तब तक यह उतर नहीं सकता। वृद्ध व्यक्ति ने भी धर्मा को बोला कि कर्मा ही इसका निवारण कर सकता है। वहां से जब धर्मा आगे बढ़ा तो उसे एक महिला मिली जो कर्मा से यह जानने के लिए बोली कि जब से कर्मा गए हैं तब से खाना बनने के बाद भी बर्तन हाथ से चिपक जाते हैं, इसके लिए क्या उपाय करें। अपने भाई को ढूंढने के साथ साथ इस बात को भी जरूर ढूंढना। चलते चलते धर्मा आगे पहुंचकर रेगिस्तान जा पहुंचा। उसने देखा कि कर्मा धूप और गर्मी से परेशान होकर रेगिस्तान में पड़ा है। उसके शरीर पर जगह जगह फोड़े हो गए हैं और वह गर्मी से बहुत ही व्याकुल हो रहा है। धर्मा से उसकी हालत देखी नहीं गई। उसने कर्मा से आग्रह किया कि वह घर वापस चले। तब कर्मा ने कहा कि मैं उस घर कैसे जाऊं जहां मेरी पत्नी मेरी धरती माँ को दुख देती है, वह जमीन पर माड़ फेंक देती है। तब धर्मा ने उसे वचन दिया कि आज के बाद कोई भी महिला जमीन पर माड़ नहीं फेंकेगी, कृपया करके तुम मेरे साथ चलो। तब दोनों भाई घर की ओर वापस चल पड़े। तो सबसे पहले वह महिला मिली। उससे कर्मा ने कहा कि तुमने किसी भूखे को खाना नहीं खिलाया था, इसीलिए तुम्हारे साथ ऐसा हो रहा है। आगे से कभी यदि तुम्हारे द्वार पर कोई भूखा व्यक्ति आए तो उसे बिना खाना खिलाए मत भेजना। आगे बढ़ने पर दोनों भाई नदी पर पहुंचे। तब नदी ने कहा कि कर्मा, जब से तुम गए हो तब से मेरा पानी सूख गया है, इसका क्या कारण है और क्या इसका उपाय है। तब कर्मा ने कहा कि तुमने कभी किसी को पीने के लिए साफ पानी नहीं दिया, आगे से कभी किसी को गंदा पानी मत पिलाना। यदि तुम्हारे पास कोई प्यासा आए तो उसे साफ पानी पिलाना, इसके बाद सब ठीक हो जाएगा। नदी ने ऐसा ही किया और उसके बाद से कभी भी नदी का पानी मैला नहीं होता। इस प्रकार से कर्मा ने सभी को उसका कर्म बताते हुए घर की ओर आया और घर आकर उसने पोखर खोदकर उसमें करम की डाल लगाकर करम देवता की पूजा आराधना की। उसके आते ही पूरे गांव में खुशहाली लौट आई और सभी लोग आनंद से रहने लगे। इसी को याद करके आज भी लोग कर्मा धर्मा का पर्व मनाते हैं। कहते हैं जिस भी गांव घर में इस पर्व को मनाया जाता है और विधि विधान से कर्म देवता की पूजा की जाती है, उस गांव में कभी भी दुख का साया नहीं पड़ता है और वह हमेशा सुखी और खुशहाल रहता है।